हाई गाईज तो मीवेंट 4 में फाइनली एक न्यू अपडेट आ गया है जिसका बर्चन है मैं आपको दिखा देता हूँ एक बार ठीक है तो यहाँ पर जो अपडेट आया है उसका बर्चन है 1.0.6.24 तो यह अपडेट आ चुका है और यह अपडेट मैंने अपने मीवेंट 4 में कर लिया है तो आज की इस वीडियो को अगर आप देख लोगे तो आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि इस अपडेट में आपको क्या कुछ न्यू फीचर्स देखने को मिल जाते है और आपको यह अपडेट कब तक देखने को मिल जाएगा और अगर आप अभी अपने मीवेंट 4 को अपडेट करना चाहते हो तो आप अभी अपने मीवेंट 4 को अपडेट भी कर सकते हो तो कैसे करना है वाने रहिए इस वीडियो में सारा कुछ इस वीडियो में बता तो चलिए बिना टाम वेट कि ये वीडियो को स्टार्ट करते हैं आपको सबसे पहले तो बता देता हूं कि आपको इस अपडेट में क्या कुछ न्यू देखने को मिल जाता है तो यहां पर सबसे पहले हम चलते हैं मीफिट एप में और मीफिट एप में जाने के बाद यहां पर हम चलते हैं बेंड डिस्प्लिय स्टैटिक्स में ठीक है तो यहां पर गाइज अगर आप देखोगे तो यहां पर आपको फोर न्यू वाच फेस देखने को मिल जाएंगे तो यहां पर मैं इस वाले वाच फेस को आपको सबसे पहले तो एक बात यहां पर मीफिट फोर पर लगा के दिखा रहें तो यहां पर ठोड़ा पर मिलते थे नकिसे को बड़ा दिया रह यहां बड़ा आप देख सकते हैं आप आप कर दिया गया है आभ बात करें अगर नेक्स्ट फीचर की तो यहां पर जो नेक्स्ट फीचर है को मिलता है इसमें ज्यादा कुछ तो देखने को नहीं मिलता है और जो नेक्स्ट फीचर देखने को मिलता है तो क्या मिलता है मैं आपको बता देता हूं तो जो फीचर आपको देखने को मिलता है तो वह यहां पर आपको वह जाता है यहां पर आपको यहाँ पर 5 ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं यहां पर है तेन सेगंड़ंड का ऑप्शन में एक मिनट में आपको थोड़ा सा फोकस करके दिखा देता हूं तो केमरा का फोकस तो यहां पर देखिए एक 6 second का option है 7 second का option है 8 second का option है 9 second का option है 10 second का option है यहापर दिया हुआ है तो आपके जो Meeven 4 है इसकी screen को आप कितनी देरे तक on रखना चाहते हो वो यहाँ पर आप set कर सकते हो ठीक है पहले यह default 5 second पर set था वट अब आप यहाँ पर 6,7,8,9,10 जितनी भी second पर आप set करना चाहते हो उतना यहाँ पर कर सकते हो वट यहाँ पर यह आपको बता देता है warning देता है कि अगर आप 10 second पर यहाँ पर 8,9 second पर set करते हो तो यहाँ पर आपकी वेटरी life है वो जल्दी खर्च होगी तो यहाँ पर यह फीचर आपको देखने को मिल जाता है तो यही फीचर आपको देखने को मिलता है मैं आपको बता देता हूँ कि कैसे आपको इसको जो अपडेट करना है तो अपडेट करने के लिए आपको क्या करना होगा करना फोराद आपको सबसे पहले तो आपकी क्षिन उसको अपडेट करना हो जो की ओकिसिन फेट गट में को प्रिश घृब करना हो तो में आपको बता रहे था पोद्वास मुंट है उसकी मिंटे टारी मिठें कि लिंको अपको करना और सोग में उसके बाद यहां पर आप नीचे की साइड में जाओगे तो यहां पर आपको एक option देखने को मिलेगा check for updates का तो जैसे आप check for updates में जाओगे तो यहां पर आपको latest वाला update 1.0.6.24 वाला update देखने को मिल जाएगा उसके बाद आप जो है अपने अपडेट में देखने को मिल जाते हैं तो जल्दी से अपडेट कर लीजिए अपने मीवेंड 4 तो यह थी आज की वीडियो आई ओक को वीडियो अच्छी लगी होगी अगर वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक से सब्सक्राइब कर दीजिए चैनल को और बेल आइगन पर क्लिक काना मत दूलिएगा त्रस्टी उड़ों में थैंक्स फो वाचिंग